Three two one. Welcome to Nishaman traders. मेरा नाम है asad mughal और मैं हूं founder and CEO of Nishaman traders. आज की इस वीडियो में मैं आपको सिखाऊंगा कि अगर आप एक ही printed paper से दो दफ़ा t-shirt print करते हैं तो उसका कैसा रिजल्ट होगा। यानी कि हम एक ही sublimation पेपर पे print लेंगे और उस print को हम दो जगह पे लगाएंगे, यानी कि t-shirt की फ्रंट एंड बैक साइड दोनों साइड्स पे लगाएंगे और उसके बाद हम देखेंगे कि हमारे पास क्या रिजल्ट आता है। क्या एक पेपर एक दफ़ा इस्तेमाल हो सकता है या दो दफ़ा इस्तेमाल हो सकता है, या कितनी दफ़ा इस्तेमाल हो सकता है या सिर्फ एक दफ़ा इस्तेमाल हो सकता है। आज आप ये जानेंगे इस वीडियो में और सीखेंगे इस वीडियो में कि अगर आप ये print करेंगे तो आपको कैसा रिजल्ट मिलेगा। तो देखते रहिए ये वीडियो और वीडियो एंड तक देखिएगा ताकि आप कोई भी पॉइंट मिस ना करें। अगर आपने हमारा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल ऑन कर दीजिए और अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो लाइक ज़रूर कीजिएगा। तो आइए देखते हैं। तो गाइस, जैसा कि आप देख सकते हैं हमारी Machine ऑलमोस्ट 355 तक रीच कर गई है। इसका टाइम एंड टेम्परेचर वाली वीडियो अगर आपने नहीं देखी तो आप हमारे यूट्यूब चैनल पर जाके देख सकते हैं। अ, हमारे चैनल पे जो वीडियो सेक्शन है उसमें फाइव इन वन Machine का यूज़ भी पड़ा है और t-shirt printing कैसे होती है उसकी भी एक बाकायदा वीडियो पड़ी है। क्योंकि आज की वीडियो जो है वो एक्सपेरिमेंटल है, इसलिए मैं इसमें टेक्निकल ज़्यादा इन्वॉल्वमेंट नहीं करूँगा। बस आपको ये बता देता हूँ कि फर्स्ट एंड लास्ट टेम्परेचर हमने जो है वो थ्री फिफ्टी फाइव रखा है और फोर्टी सेकेंड्स हमने रखे हैं और इस टाइम Machine जो है वो थ्री फिफ्टी फाइव तक जो है वो रीच कर चुकी है। तो अब जो है मैं इसमें आ, ये हमारे पास पेपर है जो कि sublimation पेपर है, आप देख सकते हैं यहाँ पे मेरे हाथ में। और यहाँ ये जो t-shirt है इसको मैं हल्का सा प्रेस लगा लूँगा ताकि इसके सिल्वर्स ख़त्म हो जाए। तो ये इसके सिल्वर्स जो है ख़त्म हो गए हैं और अब जो है मैं इसको print करूँगा। तो यहाँ पे मैं इसको लगाता हूँ, इसका सेंटर मैं निकालने की कोशिश करता हूँ। यहाँ पे मैं इसका ऑलमोस्ट मैंने इसका सेंटर जो है वो निकाल लिया है और अब मैं यहाँ पे प्रेस लगाऊंगा और ये पेपर भी ऑलमोस्ट सीधा ही है, ठीक हो गया। यहाँ पे मैंने प्रेस लगा दी और ये मैंने बटन प्रेस कर दिया और 40 सेकंड्स का टाइम जो है वो स्टार्ट हो गया। आप देख सकते हैं जैसे ही 40 सेकंड कंप्लीट होंगे उसके बाद जो है मैं इसको निकाल लूँगा। तो गाइज़ ये टाइम पूरा हो गया है और ये मैंने इसको निकाल लिया है और इसको बंद कर दिया है। और अब मैं आपको इसका print दिखाता हूँ और उसके बाद हम इसी को यानी इसी पेपर को यूज़ करते हुए इसकी बैक साइड पे भी print करेंगे और देखेंगे दोनों की क्वालिटी में डिफरेंस।
तो गाइस ये देखिए बहुत ही शानदार Print आपके सामने आ चुका है। pubg का जो pubg गेम है उसका ये करेक्टर है और इसका जो Print है आप देख सकते हैं बहुत ही शानदार Print हमारे पास आ गया है यहाँ पे। और अब हम इसको थोड़ा सा ठंडा होने देंगे क्योंकि ये अभी गर्म है तो इस पर बर्न मार्क आ सकता है, इसलिए इसको थोड़ा सा ठंडा होने के बाद हम इसकी जो t-shirt है ये इसकी बैक साइड पे भी Print करेंगे। सो uh, गाइस जैसा कि अब ये t-shirt की बैक साइड है जो कि अब ठंडी हो चुकी है ये t-shirt, और यहाँ मैं बैक साइड इसकी लगा रहा हूँ दोबारा से। और अब इसकी साइड मैंने चेंज कर दी है, t-shirt वही है और इसका Print भी हम वही इस्तेमाल करेंगे जो कि हमने फ्रंट पे इस्तेमाल किया था। और हम देखेंगे कि दोनों साइड पे अगर हम एक ही पेपर यूज़ करते हैं तो कितना रिज़ल्ट का डिफरेंस आता है, फ्रंट एंड बैक साइड का जो रिज़ल्ट होगा उसमें क्या डिफरेंस आएगा। ये मैंने लगा दिया है इसको यहाँ पे, और अब इसके बाद जो है मैं पेपर लगाऊंगा और पेपर लगाने के बाद आपको दिखाऊंगा कि दोनों साइड पे जो है वो क्या रिज़ल्ट का डिफरेंस आता है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं अभी ये 350 के करीब पहुँच गई है, तो जैसे ही ये 355 तक पहुँच जाएगी तो उसके बाद हम इस पर Print करेंगे। Print आप देख सकते हैं मेरे हाथ में ये वही Print है जो कि इंक इसके ऊपर बची हुई है जो कि हमने फ्रंट पे Print किया था। अभी मैं 355 के बाद सेम टाइम और सेम टेम्परेचर पे बैक साइड पे भी Print करके देखता हूँ। तो यहाँ पे मैं इसकी बैक साइड पे ही रख रहा हूँ और ऑलमोस्ट मैंने इसका सेंटर वही रखा है जो फ्रंट साइड पे था, थोड़ा बहुत साइड पे भी हो सकता है क्योंकि हम एक्सपेरिमेंट कर रहे हैं तो इसीलिए जो है मैंने कोशिश की है सेंटर ही है। ये मैंने इसको प्रेस लगा दिया और ये मैंने इसका टाइम जो है वो चला दिया। अब 40 सेकंड बाद हम देखेंगे कि हमें क्या रिज़ल्ट मिलता है। गाइस तो अभी ट्वेंटी सेकंड से ज़्यादा टाइम गुजर चुका है, ऑलमोस्ट ट्वेंटी सेकंड के करीब टाइम भी नहीं बचा, दस सेकंड बचे हैं। तो जैसे ही ये दस सेकंड कंप्लीट होते हैं तो हम अपना जो फाइनल रिज़ल्ट आएगा उस पेपर का जो हमने एक दफ़ा इस्तेमाल किया और अब हम उसको दोबारा इस्तेमाल कर रहे हैं, तो हम देखेंगे कि हमें क्या सीखने को मिलता है। तो ये फोर्टी सेकंड जैसे ही कंप्लीट हुए तो मैंने इसको निकाल दिया, इसको बंद कर दिया और अब मैं देखता हूँ। गाइज़ I hope कि आप तैयार होंगे और हम देखते हैं थ्री टू वन और ये चीज़। गाइस ये देखिए, यहाँ पे आप देखें कि ये इसका बैक साइड है और ये इसका जो है पहले वाला Print है। यहाँ पे आप देख सकते हैं ये इसका पहले वाला Print है और ये इसका बाद वाला Print है। ये देखिए बाद वाला Print देख सकते हैं आप और ये पहले वाला Print. रिज़ल्ट में आपको वाज़ेह फ़र्क नज़र आ रहा होगा। सो गाइज़ आज की वीडियो में आपने सीखा कि अगर आप एक t-shirt को दोनों साइड से Print करना चाहते हैं और अगर आप एक ही पेपर यूज़ करते हैं तो उसमें आपको क्या नतीजा मिलेगा, उसमें आपको क्या रिज़ल्ट मिलेगा। फ्रंट एंड बैक साइड दोनों मैंने आपको दिखा दी हैं, जैसा कि आप ये देख सकते हैं वाज़ेह फ़र्क है दोनों साइड पे। ये देखिए ये जो है एक साइड है और ये जो है दूसरी साइड है। तो दोनों साइड पे आप वाज़ेह फ़र्क देख सकते हैं कि रिज़ल्ट का बहुत डिफरेंस है। तो हम एक पेपर को दो दफ़ा इस्तेमाल नहीं कर सकते अगर हमने एक Print ही किया है, यानी कि सेम Print था बस उसको दो दफ़ा भी इस्तेमाल करके देखा लेकिन फ़ायदा नहीं हुआ। तो इसीलिए याद रखिए कि आप एक पेपर को दो दफ़ा इस्तेमाल नहीं कर सकते। तो आज की वीडियो के लिए बस इतना ही। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कीजिए और देखते रहिए Nishaman Traders YouTube channel. See you next video. अल्लाह हाफिज़।